दोस्तों, आज मैं कच्चे चावल की एक बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। एक कटोरी मैंने कच्चा चावल लिया है और आधी कटोरी मैंने मूंगफली के दाने लिए हैं। सबसे पहले हम मूंगफली के दाने को पैन के अंदर डाल देते हैं। पैन मैंने गैस पे रख दिया था गर्म होने के लिए और मूंगफली को हम थोड़ी देर भूनेंगे जब तक ये थोड़ी चटक न जाए। तो देखिए, दो मिनट भुनने के बाद ही मूंगफली में क्रैकल आने लगे हैं। तो बस हमें मूंगफली को इतना ही भूनना है। अब इसके अंदर दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कच्चा चावल। चावल को मैंने अच्छे से साफ़ करके कपड़े से पोंछ लिया है, जिससे इसका पॉलिश जो है वो निकल जाए। तो चावल डालने के बाद हम इसे थोड़ी देर भुनेंगे, लगातार चलाते रहेंगे जिससे नीचे से जले नहीं और एक बराबर से ये भुन जाए।
चावलों को भूनते हुए
तीन से चार मिनट हो गए हैं, चावलों का कलर सफ़ेद हो गया है और थोड़े ये बड़े बड़े हो गए हैं। तो बस अब हम गैस बंद कर देंगे और इन्हें प्लेट में निकाल कर थोड़ा ठंडा कर लेंगे। अब हम एक जार लेंगे और जार में इन मूंगफली, चावल और मिर्च को डाल देंगे। तो देखिए एक एक दाना खिला हुआ है, इसमें एकदम क्रंच बना हुआ है। इन्हें जब हम पीसेंगे तो ये अच्छे से पीस जाएंगे और ये देखिए इस तरह का हमें दरदरा पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो चलिए अब हम इन्हें एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे। तो मैंने आधा चम्मच सौंफ लिया है, थोड़े से लहसुन और अदरक को मैंने बारीक बारीक काट लिया है, उसे डाल देंगे। और दो हरी मिर्च, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है। सभी चीज़ों को एकदम बारीक काटिएगा। और यहाँ पर मैंने कसूरी मेथी लिया है, इसे हम डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो इसे हाथ में इस तरह से मसल कर डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। और यहाँ पर मैंने मैगी मसाला लिया है, इसकी जगह पे आप आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। मैगी मसाला मैंने आधा पैकेट डाला है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है इससे। स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देते हैं। तो मैं इसमें एक छोटे चम्मच नमक डाली हूँ। और दो उबले हुए मैंने आलू लिए हैं, इसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। अगर आप आलू को मैश करके डाल रहे हैं तो उसे अच्छे से मैश कर लीजिएगा, जिससे उसमें आलू के टुकड़े ना रहें। तो अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस हमें ऐसे ही मैश करना है। आलू और प्याज में काफ़ी नमी होती है, जिससे ये अच्छे से बाइंड हो जाते हैं। हाथ से ऐसे बाइंड करके देख लेंगे तो ये देखिए अच्छे से ये बाइंड हो जा रहे हैं। तो बस हमें इस तरह से गोल गोल इसका शेप देना है। उसके बाद हथेली में रखकर इसे चपटा कर लेना है। चाहे तो आप इस तरह से टिक्की का शेप देकर भी बना सकते हैं। मैं इसे चौकोर शेप में बना रही हूँ, तो दोनों हाथ से इसे चारों तरफ से इस तरह से दबा लेंगे और इस तरह से चौकोर शेप में बना लेंगे। सभी को हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरह से बनाकर तैयार कर लिया है। पैन में मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। जब ऑयल हल्का गरम हो जाए तब हम इसमें ये कटलेट डाल देंगे।
सभी कटलेट डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम से थोड़ा सा हाई कर दें और थोड़े हाई फ्लेम पे ही इन्हें सेकें, दोनों तरफ से उलट पलट कर। तो देखिए एक तरफ से ये फ्राई हो गए हैं, इन्हें मैं पलट लेती हूँ। तो दोनों तरफ से ये सिक गए हैं अच्छे से। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो देखिए बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और बहुत ही चटपटे से बनते हैं। चावल का ये नाश्ता बारिश के मौसम में या चाय के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए सभी को मैंने निकाल लिया है प्लेट में। इन्हें आप धनिए की चटनी या टोमेटो सॉस के साथ सर्व करिए। तो चलिए मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट बनते हैं और बाहर से एकदम क्रिस्प। तो इस चावल के नाश्ते को एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कच्चे चावल की रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।